दरव के प्रेस्ट में दाब आंतर जैसा कि हमने देखा था अगर दरव का प्रेस्ट समतल है तो जितना दाब उपर होता है उतना दाब नीचे भी होता है अलकि H गहराई पर दाब बढ़ता जाता है H रोजी हुआ करता है लेकिन दरव के प्रेस्ट ठीक प्रेस्ट के उपर ठीक प्रेस्ट के नीचे दाब समान होता है लेकिन अगर दरव का प्रेस्ट उतल या आवतल परकरती की होता है तो तब इस प्रेस्ट में दाबांतर होता ह और अवतल प्रेश्ट की और दाव अधिक होता है जैसे एक बूंद है एक दरव की बूंद है मान लिजे इसकी रेडियस आर है सेंटर ओ है यहां दाव मान लिजे पी है बूंद है तो बाहर खुला प्रेश्ट हुआ अंदर पूरा दरव है यह प्रेश्ट खुला हुआ तो खुला प्रेश्ट अवतल हो गया इस दिशा में उपर उतल है उपरी सत्य है उतल है और यह प्रेश्ट अवतल है तो इधर उतल इधर अवतल और हम जानते हैं कि अवतल प्रस्ट की और दाब अधिक होता है यहां दाब अगर P है तो यहां दाब होगा P प्लस डेल्टा P मतलब दाब में अंतर आ गया दाब अंतर देल्टा पी हो गया इधर दाब ज्यादा है इधर दाब कम है अब देखे जब दाब इधर ज्यादा है इधर दाब कम है तो इस दाब अंतर के कारण चुकि हम यह भी जानते हैं कि दाब अधिक दाब से कम दाब की ओर चलते हैं दाव दरव में परभा होता है अधिक दाव से कम दाव की ओर माल लीजिए इस दाव के अंतर के कारण ये दरव की बून थोड़ी सी बड़ी हो गई ये डेल्टा आर रेडियस थी यहां से आ तक और डेल्टा आर रेडियस इस दाव अंतर के कारण बढ़ गई दाब की दिशा में थोड़ा सा ये बाहर फैल गया यहां भी दाब जादा है इधर फैल गया यहां दाब जादा है इधर फैल गया तो दाब के कारण दाब P लग रहा है, delta P दाब का अधिक अंतर है और ये बल एरिया पूरा का पूरा कितना होगा पूरे प्रस्ट का एरिया 4 pi r square होता है तो समझे कि यहाँ दाब delta P पढ़ रहा है यहाँ दाब delta P पढ़ रहा है अवतल प्रस्ट पर यहाँ दाब इसके मुकाबले में delta P अधिक पढ़ रहा है और पूरा एरिया 4 pi r square होता है इसलिए बाहर की ओर एक बल कारिय कर रहा है F बराबर P into A होता है P मतलब delta P दाब का अंतर क्योंकि यहाँ P है यहाँ P plus delta P है तो दाब का अंतर हुआ delta P बाहर की ओर और delta P दाब अंतर हो गया और एरिया 4 pi r square यह बल इस दिशा में लग रहा है और बल की दिशा में विस्थापन delta r है तो क्या गया कारिय है W बराबर बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन बल लग रहा है delta P 4 pi r square इतना कारिय इस दाब के द्वारा किया गया है दाब के द्वारा अंतर दाब अधिक है अवतल प्रेश्ट के और दाब अधिक होता है दाब के कारण आ delta r तरद्या बढ़ी इतना कारिय करना पड़ा और देखो प्रेश्ट का एरिया बढ़ गया और हम जानते हैं कि कारिये W बराबर T लेल्टा A भी होता है अगर T प्रष्ट तनाव है दरव का और लेल्टा A प्रष्ट शेत्रफल में व्रद्धी है अब जरा देखिए यहां प्रष्ट शेत्रफल में व्रद्धी कितनी हुई है पहले इस बूंद की तरज्जा R थी बढ़कर R प्लस देल्टा R हो गई तो पहले इस बूंद के बाहरी प्रष्ट का शेत्रफल था 4Pi R स्क्वाईर और बढ़कर हो गया 4Pi R प्लस देल्टा R का होल स्क्वाईर तो ब्रद्धी हो गई इतनी तो देल्टा A का मान यह आ गया अगर इसे हल करें तो देल्टा A बरावर 4Pi कोमन लिया जा सकता है R प्लस देल्टा R का स्क्वाईर माइनस R स्क्वाईर तो R प्लस देल्टा R प्लस आर दूसरे कोस्ट में R plus delta R minus R R plus delta R का square minus R square 4 pi को मन आ गया A की 2 minus B की 2 A square minus B square A plus B और A minus B होता है formula पढ़ा होगा तो यहां से R से R cancel हुआ delta R बचा R plus R 2 R हो गया तो 4 pi into 2 R plus delta R और यह हो गया R से R cancel हुआ into delta R बराबर अंदर गुणा करते हैं 4 pi delta R की गुणा अंदर करते हैं तो यह हो गया 4 pi delta R into 2 R plus 4 pi R delta R 4 pi delta R into delta R मतलब इसका square तो delta A का मान हुआ 4 pi R delta R गुणा 2 2 2 into 4 pi R delta R R delta R प्लस यह अब देखिए delta R त्रज्या में व्रद्धी बहुत बहुत कम होती है और कम का वर्द बहुत कम होता है तो इसको हम नगंज मान लेते हैं छोड़ देते हैं इसको छोड़ने पर यह आ गया तो प्रस्ट एरिया में व्रद्धी यह हो गई प्लस 0 बराबर एक तरह से 8 pi R delta R यह छेतरफल में व्रद्धी हो गई इस छेतरफल में व्रद्धी में क्या गया कारिया W बराबर जैसा कि सुत्र हम जानते है W बराबर T delta है होता है तो T into 8 pi R delta R यह हो गया और उपर से हमने निकाला है कि यह जो बल लग रहा था दाब के कान जो बल लग रहा था बल द्वारा जो कारिया किया गया वो यह है दोनों को बराबर करें तो बराबर हुआ delta P 4 pi R square into delta R और देखे delta R से delta R cancel हो गया 4 pi 8 pi है 2 बच गया यानि 2 T R बराबर delta P और R square square से R cancel हो गया तो एक तरह से बराबर यानि 2 R R तो cancel हो गया 2 T बराबर delta P into R इस इंपलाइस देट delta P is equal to अर इदर चला जाएगा 2 T upon R यानि आवतल प्रेस्ट की ओर दाब अधिक होता है और कितना अधिक होता है 2 T बटे R के बराबर दरव की बूंद थे तो delta R त्रेज्जा बढ़ने पर प्रेस्ट छेत्रफल में वरधी 8 pi R delta R आती है चुकि दरव की बूंद में एक बाहरी खुला प्रेस्ट होता है अगर वायू में दरव का कोई बुलबुला हो मतलब यहां भी वायू है अंदर भी वायू है और यह दरव का बुलबुला एक बना हुआ है तो देखो इसके दो खुले प्रेस्ट हो गए यहां भी खुला प्रेस्ट है यहां भी खुला प्रेस्ट है तो यहां जैसे delta R तरज्जा बढ़ेगी प्रश्च छेत्रफल में वरद्धी डेल्टा ए बराबर होगी दो गुणा एक प्रश्च मतलब एट पाई आर डेल्टा आर अगर ये वायू में दरव का बुलबुला है दो खुले प्रश्च है न यहां दो खुले प्रश्च है दरव की बुन्द में एक खुला प्रश्च था एक खुला प्रश्च था तो यहां दो खुले प्रश्च होने की वज़े से जो दरव का छेत्रफल होगा वो उपरी प्रश्च का भी बढ़ेगा निचले प्रश्च का भी बढ़ेगा तो प्रश्च छेत्रफल में वरद्धी 2 गुनी हो जाएगी इसका मतलब होगा जैसा कि हमने उपर किया w बराबर t delta a बराबर delta p गुणा 4 pi r square into delta r और प्रश्चेत्रपल में व्रद्धी चुकि 2 गुनी हो गई इसलिए यहां delta p 2 गुणा 2T बटे r यानिके 4T बटे r होगा निकाल कर देख लें उपर की तरह ही अगर ये दरव में वायू का बुलबुला हो यानि यहां दरव है और इसके अंदर वायू है ये बुलबुला है वायू है यहां तो एक तरह से बुलबुला हो गया वायू का इसका भी एक ही फुला परस्थ है क्योंकि यहां दरव है यह वायू है एक ही खुला परस्थ है तो एक खुला परस्थ है तो एक खुला परस्थ यानि के यहां भी छेत्रफल जो डेल्टा ए बढ़ेगा वो वही होगा दरव की ब आएगा बहुत महित्पूर्ण बात है अच्छी तरीके से त्यार करनी जाएगा